जय हिंद दोस्तों। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बातचीत करने वाले Fed plus RBI next meeting में कितना रेपो रेट बढ़ा सकता है। फिलहाल हमें जानना बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि जैसे वहाँ पर वो रेपो रेट चेंज करते हैं, बढ़ाते हैं, कम करते हैं, तो तुरंत उसका impact crypto market plus stock market में देखा जाता है। यहाँ पर जैसे बार बार रेपो रेट बढ़ रहा है तो मार्केट में उल्टा हो रहा है। जिस दिन रेपो रेट बढ़ता है उस दिन मार्केट उछाल लेता है। ऐसा क्यों, बताता हूँ। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि लोगों को लिक्विडेट करने के लिए बड़े प्लेयर्स उल्टा करते, फिर तो मार्केट को नीचे ही ले आते, बट पहले ऊपर ले जाते हैं। तो आप लोगों को जो दिख रहा है वो नहीं करना है, समझ रहे हो। आपको चौकन्ना रहना है। रेपो रेट बढ़ता है मतलब एकदम नेगेटिव बात हो जाती है। एटलीस्ट इस बार यहाँ पर कहा जा रहा है 50 से लेके 75 बीपीएस जितना repo rate next Fed meeting में बढ़ सकता है। ये नेगेटिव न्यूज़ है क्योंकि रेपो रेट बढ़ेगा तो लोन महंगा पड़ेगा। अब इन्वेस्टर ने कहीं से भी लोन लिया है वो लोग रीपे कर देंगे। अब आपको पूछ के तो वो रीपे नहीं करेंगे। जिस दिन यहाँ पर ये बढ़ेगा तो वो लोग मार्केट पंप भी करा सकते हैं थोड़े दिन के लिए, फ्यूचर ट्रेड में तो लॉस करवा देंगे, ऊपर से माल पकड़वा देंगे। तो ये नहीं करना है जब तक यहाँ पर ये ठीक नहीं होता, रेपो रेट वगैरह ठीक नहीं होता, ये जो हमारा इन्फ्लेशन वगैरह ठीक नहीं होता, तब तक के लिए मार्केट में पूरा पैसा बिल्कुल नहीं डालना है। तो देखो ये हो गई Fed के बारे में बात। Fed यहाँ पर अगली बार 50 से लेकर 75 बीपीएस जितना रेपो रेट हाइक कर सकता है। अब यहाँ पर आरबीआई के बारे में बात करते हैं क्योंकि आरबीआई के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी रहता है। तो देखो फ्रेंड्स, आरबीआई के बारे में बातचीत करेंगे। आरबीआई रेपो रेट इस साल महंगाई से नहीं मिलेंगी निजात। देखो रेपो रेट आरबीआई इस बार 0.6 प्रतिशत जितना बढ़ा सकता है। देखो यहाँ पर इस बार एक्सपेक्ट किया जा रहा है सभी वेबसाइट के अंदर 0.5 सेंट से लेके 0.6 सेंट तक। देखो यहाँ पर भी बढ़ोतरी देखा जाएगा कि वापस से रेपो रेट बढ़ेगा, तो यहाँ पर प्रॉब्लम आएगा। लोन जिसने लिया है उसको यहाँ पर लोन पड़ेंगे महंगे, क्योंकि वहाँ पर इंटरेस्ट रेट तुरंत बढ़ जाएगा। तो ये वाला प्रॉब्लम चल रहा है यहाँ पर। Fed का भी देखे तो वो भी बढ़ाने की बातचीत हो रही, देखते हैं वो तो वक्त ही बताएगा कितना बता बढ़ाते हैं। बट ये नेगेटिव न्यूज़ है, दिखाने के लिए मार्केट पंप करते ही अभी भी बोल रहा हूँ, अभी भी बोल रहा हूँ, सिक्योरिटी फंड हाथ में रखे जो आपको काम आए, क्योंकि पूरा पैसा मार्केट में डालने से कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ा फंड तो हमारे हाथ में होना ही चाहिए, अपने पोर्टफोलियो का 20% एटलीस्ट फंड होना चाहिए। फिर भले मामला पॉजिटिव हो जाए, वो कहीं भी हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एक साथ पूरा मार्केट कभी ऊपर नहीं जाता है, वो भी बात मैंने बार बार कहा है। फिर क्रिप्टो मार्केट हो प्लस स्टॉक मार्केट हो, ऐसी आपको कॉइन मिलेगी, ऐसे प्रोजेक्ट मिलेंगे, एकदम डीप में हो, बिटकॉइन कहीं भी चला जाए तो भी हमें डीप में प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। तो देखो ये दो बात थी और ये दोनों बात देखा जाए तो मार्केट को इम्पेक्ट कर सकती है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नज़र डालते Fed का मीटिंग कब है, नज़र डालते हैं।
तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप रिलीज डेट देख रहे हो, F O M C meeting, यहाँ पर डेट देखो 20-21 सितंबर। तो उन्हीं दिनों में न्यूज़ अपडेट आएगा। ये दो दिनों के अंदर ये जो मीटिंग होगा वहाँ पर अपडेट आएगा कि कितना रेपो रेट बढ़ाया, क्या किया इसने, वो अपडेट यहाँ पर आपको मिलेगा। तो ये दो दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, मैं अभी से आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। 20-21 सितंबर अपकमिंग में है, एक महीने के बाद तुरंत यहाँ पर हमें पता चलेगा। फिलहाल अभी भी बढ़ाने की बातचीत चल रही है, क्योंकि यहाँ पर उन लोगों को महंगाई को कम करना है तो यहाँ पर रेपो रेट को बढ़ाना पड़ेगा। देखो भाई, महंगाई कम होने से मार्केट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ पर रेपो रेट बढ़ेगा तो पैसा जाएगा इन्वेस्टर का, क्योंकि लोन लिया है वो लोग पे करें, इसलिए तो ये लोग रेपो रेट बढ़ाते हैं। अब लोन किसने लिया है? बड़े प्लेयर्स। बड़े प्लेयर्स कौन है? इन्वेस्टर। कहाँ इन्वेस्ट करते हैं? Stock plus crypto. तो ये बात है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो। आज की डेढ़ सौ लाइक चाहिए एटलीस्ट। सपोर्ट करो, कमेंट बिल्कुल करो, उतना आलस मत करो प्लीज़। एक सेकंड लगेगा, प्लीज़ एक आध रिव्यू दे दो। Good bye.